नमस्कार छात्रों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं वर्णमाला और आज इसमें हमारी तीसरी वीडियो है। इससे पहले मैंने वर्णमाला की दो वीडियोस आपको बताई हैं, उनमें वर्णमाला के बारे में अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी हैं तो आपको ये तभी समझ में आएगी जब आप पहले की दो वीडियोस ज़रूर देखेंगे, ठीक है। तो चलिए आज इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और लगभग आज ये हमारा समाप्त हो जाएगा वर्णमाला। इसमें मैंने स्वर व्यंजन तो आपको मैं बता चुकी हूँ दो वीडियो में। इसमें मैं आज आपको बताऊंगी कि हमारे जो प्रयत्न हैं वो किस तरह से हम वर्णों का उच्चारण कौन से प्रयत्नों के आधार पर करते हैं, कहाँ कहाँ से किस वर्ण का उच्चारण किस स्थान से होता है, स्वर तंत्र में उसको क्या कहते हैं और कैसे आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ये सब मैं आज आपको बताने वाली हूँ, ठीक। तो बने रहिए अंत तक और यदि अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए, प्रयत्न या अवरोध के आधार पर ध्वनियों के भेद हम पढ़ रहे हैं, ठीक। तो देखो, सबसे पहले आप इधर आ जाइए, आभ्यंतर प्रयत्न। देखो, हिंदी में जो वर्णमाला है ना, उस वो दो तरह के प्रयत्न होते हैं। एक होता है आभ्यंतर प्रयत्न और दूसरा होता है बाह्य प्रयत्न, ठीक। आभ्यंतर का मतलब होता है आंतरिक भाग, जो जिह्वा का आंतरिक भाग होता है, जिसका हमें मतलब हमारी जो जिह्वा है वो अंदर ही अंदर टच हो रही है, वो तो वो आभ्यंतर प्रयत्न है। लेकिन बाह्य प्रयत्न का मतलब है कि जब हम किसी वर्ण का उच्चारण करते हैं, वो ध्वनि हमारे मुख से निकलती है तो बाहर वो किस तरह से निकलती है, किस क्या उसका मतलब उस जो उसका साउंड होता है वो कितनी देर तक होता है, इस तरह से इस आधार पर हम इनको पढ़ेंगे आगे, ठीक। तो वो बाह्य प्रयत्न है जो दूसरे को सुनाई देता है, ठीक। चलिए, तो देखो है वही चीज़, यही वर्ण आपको अभ्यंतर में भी मिलेंगे और वर्ण वही हैं, ठीक है। तो टोटल बावन वर्ण हमारे पास हैं और वही वर्ण हमारे यहाँ भी हैं और वही यहाँ भी हैं, ठीक। लेकिन ये प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं कि अभ्यंतर प्रयत्न और बाह्य प्रयत्न सब हो हो इस तरह से हम आगे आगे इसको डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक। तो देखो, आभ्यंतर प्रयत्न हम पढ़ रहे थे, तो इसके अंदर सबसे पहले आते हैं स्पर्श व्यंजन, ठीक है। अंतस्थ इसमें आते हैं, ऊष्मा आते हैं, अर्ध स्वर इसमें आते हैं, पार्श्विक व्यंजन, लुंठित या प्रकंपित व्यंजन, ये सब इसके अंदर आते हैं। तो कल भी हमने आपसे चर्चा की थी कि स्पर्शी व्यंजन कौन से होते हैं, क से लेकर के म तक, ठीक। इसमें कुल पांच वर्ग आते हैं, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। आपको ये भी ध्यान देना है, कभी-कभी आपसे डायरेक्ट प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि क वर्ग के अंदर कौन से व्यंजन आते हैं, ये इस तरह से पूछ लेगा या आपसे पूछ लेगा कि इनमें से क वर्ग के अंदर कौन सा नहीं आता है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है, क्योंकि देखो वर्णमाला है तो बहुत छोटा सा, हम कहते हैं ना कि हम मतलब जब स्कूल जाना शुरू करते हैं तो वहाँ पे पढ़ना शुरू करते हैं वर्णमाला।
लेकिन जब हमारे पास फिर हम मुझे नहीं लगता कि इसके बाद हमें किसी क्लास में वर्णमाला पढ़ाई जाती हो, जबकि ये व्याकरण का सबसे मूल हिस्सा है और इसके आधार पर ही हमारी पूरी जो व्याकरण होती है वो डिपेंड होती है। तो देखो, क वर्ग में आपको इस तरह से आपसे पांच वर्ण इसके अंदर आते हैं। फिर च वर्ग में ये पांच वर्ण आते हैं, ट वर्ग में ये पांच वर्ण हो गए, त वर्ग में त, थ, द, ध, न, प वर्ग में प, फ, ब, भ, म, ठीक। तो क से लेके म तक जो आते हैं वो आपके स्पर्श व्यंजन के अंदर आते हैं, ठीक। इसके बाद अंतस्थ व्यंजनों की अगर हम बात करें तो इसमें चार वर्ण हमारे आते हैं अंतस्थ व्यंजन, ठीक है, य, र, ल, व, ठीक है। तो ये हमारे अंतस्थ व्यंजन हैं। इसके बाद ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन में श, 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 ये हमारे तालव्य स, मूर्धन्य स और दंत्य स, ठीक है, इनको आप ध्यान रखिएगा। और ह, ये हमारे ऊष्म व्यंजन हो जाएंगे चार। अगला है अर्धस्वर। देखिए आपसे ये प्रश्न ज़रूर पूछा जाता है कि अर्धस्वर किसे कहते हैं, तो य और व जो होते हैं ना, ये अर्धस्वर होते हैं, क्योंकि जब हम इनका उच्चारण करते हैं तो य, इसमें व्यंजन कम और अ का साउंड हमें ज़्यादा सुनाई देता है, ठीक। तो य व बोल के देखिए, आपको स्वतः ही पता चल जाएगा, इसलिए इन्हें अर्धस्वर के अंदर रखा गया है, ठीक। अगला आता है पार्श्विक। पार्श्विक व्यंजन इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि जब हम ल बोलते हैं ना तो ये आ, हमारी जो जिह्वा है उसके जो सबसे पिछला भाग है ना कंठ से, तो वहाँ से इसका उच्चारण एकदम डायरेक्ट और बिल्कुल हमारी जिह्वा के आसपास से होकर के ल, जिह्वा ऊपर हमारे तालु को टच कर रही है और आवाज़ बिल्कुल अंदर यानी कि पीछे से सुनाई दे रही है। ऐसा लग रहा है सब सबसे जो स्वर तंत्र है उसके सबसे पिछले भाग से इसका उच्चारण हो रहा है। आप उच्चारण करके देख लीजिए, ठीक है। तो ये पार्श्विक कहलाता है। आपसे इसी तरह के प्रश्न बनेंगे, ये पार्श्विक व्यंजन कौन सा है, अर्धस्वर कौन से कहलाते हैं, ठीक। तो ये चीज़ें आपको नोट डाउन करनी है। अगला है लुंठित या प्रकंपित, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार मैंने देखा है, परीक्षाओं में पूछा भी गया है। प्रकंपित र, क्योंकि जब हम र कह रहे हैं ना तो हमारी जिह्वा में एक कंपन सा उत्पन्न हो रहा है, आप उच्चारण करके देख सकते हो र, ठीक है। तो लुंठित यानी कि जब जिह्वा हमारी लुढ़कते हुए और थोड़ा सा इसमें एक आ, कंपन सा पैदा हो रहा है, तो इसलिए इसको लुंठित या प्रकंपित ध्वनि कहते हैं, ठीक। अब आता है अनुनासिक। प्रत्येक वर्ग का अंतिम वर्ण ये अनुनासिक के अंदर आते हैं, ठीक है, क्योंकि इनमें अंग की मात्रा शामिल है।
ग, जो ये पंचमाक्षर होते हैं ना, ये अनुनासिक कहलाते हैं हमारे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अनुनासिक क्यों कहते हैं? क्योंकि इनका उच्चारण नाक और मुंह दो दोनों से ही इनका उच्चारण होता है, इसलिए इनको अनुनासिक कह रहे हैं, ठीक। तो ये हमारे हो गए आभ्यंतर प्रयत्न। अब हम बात करते हैं बाह्य प्रयत्नों के। तो जो बाह्य प्रयत्न थे इसमें ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यहाँ से आपसे प्रश्न ये बनता है कि अल्प प्राण कौन से हैं, महाप्राण ध्वनियाँ कौन सी हैं, अघोष ध्वनियाँ कौन सी हैं, सघोष कौन सी है। तो ये आपको बहुत ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले है क हो जाता है, उसे सघोष कहते हैं, और अघोष होता है, अघोष अ मतलब नहीं, घोष मतलब आवाज़, ठीक है। तो जिसमें स्वर यंत्र से कंपन न हो उसको अघोष कहते हैं। और जब हमारे स्वर यंत्र जिस वर्ण के उच्चारण में हमारे स्वर यंत्र में कंपन से महसूस हो और उसके कारण हमारी आवाज़ जो है उसमें हल्का भारीपन सा लगता है तो उसको सघोष कहते हैं, ठीक। तो उम्मीद कर रही हूँ कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक। अब हम बात करते हैं अघोष वर्ण होते कौन से हैं, सघोष कौन से होते हैं। तो देख लीजिए, अघोष होते हैं हमारे प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा, पहला और दूसरा जो होता है ना वो अघोष के अंदर आता है, दूसरा वर्ण, पहला और दूसरा वर्ण। तीसरा, चौथा और पांचवा ये आते हैं सघोष के अंदर, ठीक। देखो अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप यहाँ देख सकते हो। प्रत्येक वर्ग का हमने क्या बताया था, पांच वर्ग हैं आपके पास, और प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा जो वर्ण होता है वो अघोष होता है, ठीक। दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा ये क्या होते हैं, सघोष होते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो इस तरह से, ठीक है। प्रत्येक वर्ग का पांच वर्ग हैं और पांच वर्ग के पहले और दूसरे सारे के सारे किस में आ जाएंगे, अघोष के अंदर आ जाएंगे। और तीसरा, चौथा, पांचवा ये किस में आ जाएगा, सघोष के अंदर आ जाएगा, ठीक। अच्छा, अब बात करते हैं अघोष में और कौन से वर्ण आते हैं। एक तो ये तो हो गए हमारे स्पर्शी व्यंजन, ठीक है, क से म तक का हमने वर्गीकरण किया। दूसरा है इसके अलावा भी कुछ और वर्ण होते हैं जो अघोष के अंदर आते हैं, ठीक है, अघोष या सघोष के अंदर। तो देखो जो तीनों सौ हैं हमारे वो अघोष हैं, ठीक, अघोष। और य, र, ल, व, ह, अक्षर, ज्ञ, श्र, ये सभी जो वर्ण हैं हमारे ये सघोष में आते हैं। जब हम उनका उच्चारण करेंगे तो हमारे स्वरयंत्र में एक भारीपन सा होगा और कंपन सा उत्पन्न होगा तो उससे एक भारीपन सा महसूस होता है। तो ये सब क्या आते हैं, सघोष के अंदर आते हैं, ठीक। तो ये चीज़ आपको आप नोट डाउन कर सकते हो इन चीज़ों को, क्योंकि यहीं से आपके प्रश्न बनते हैं। अब हम बात करते हैं प्राण, अल्प प्राण और महाप्राण, ठीक। प्राण का मतलब होता है वायु, जो हमारी प्राण वायु है। अगर किसी वर्ण के उच्चारण में जो वायु है वो कम गति से बाहर निकलती है तो उसे अल्प प्राण कहेंगे, और जिस वर्ण के उच्चारण में जो प्राण वायु है वो थोड़ा तेजी से बाहर निकलती है तो उसे महाप्राण ध्वनि कहते हैं, ठीक। तो अब इनके अंदर कौन-कौन से आते हैं, यहाँ भी वही हैं जो हमने यहाँ पढ़े, वही हमने यहाँ भी पढ़ने हैं, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं अल्प प्राण ध्वनियों की। देखिए, प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, ठीक है, ये अल्प प्राण के अंदर आता है। प्रत्येक वर्ग का, पांच वर्ग थे हमारे, अभी हम स्पर्श की बात कर रहे हैं, स्पर्श व्यंजनों की। तो पहला, तीसरा और पांचवा, ठीक है, पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण क्या आते हैं, अल्प प्राण के अंदर आते हैं। महाप्राण में कौन से बचे, दो बच के, दूसरा और चौथा, दूसरा और चौथा, ठीक। तो ये किसमें आते हैं, ये महाप्राण में आते हैं, क्योंकि जब हम क कह रहे हैं तो क में थोड़ा कम ध्वनि निकलती है, ख कह रहे हैं तो इसमें थोड़ा ज़्यादा, मतलब इसके अकॉर्डिंग, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़े या ऐसा कुछ नहीं, बस जब हम उच्चारण करते हैं तो थोड़ा सा बहुत कम सा महीन सा अंतर होता है जिसको हमें पहचानना होता है, और उसी आधार पर हमारे जो व्याकरणाचार्य हुए हैं उन्होंने इन वर्णों का वर्गीकरण किया है, ठीक। दूसरा है, फिर देखो दूसरा वर्ग चौ वर्ग भी वही है, पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण, फिर यहाँ दूसरा और चौथा महाप्राण। हर एक वर्ग का पांचों वर्ग हैं, उन सबके वर्ण इसी तरह से आपको इसमें मिलेंगे, ठीक। अब देखो अल्प प्राण महाप्राण में इसके अलावा भी ध्वनियाँ आती हैं, और वो कौन-कौन सी हैं। अल्प प्राण में आते हैं हमारे अंतस्थ व्यंजन, और अंतस्थ व्यंजन कौन से हैं हमारे, हमने पिछले वीडियो में पढ़ा है, य, र, ल और व, ये हमारे क्या हैं, अंतस्थ व्यंजन हैं। तो ये किस में आ जाएंगे, अल्प प्राण के अंदर आएंगे, ठीक। और महाप्राण के अंदर ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन में कौन से थे, श, श और स, और इनके साथ एक क्या आ जाएगा, ह, ठीक है। तो ये महाप्राण ध्वनि के अंदर ये चार आते हैं आपके, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब हम इसके बाद बात करेंगे, ये वाला जो चार्ट है ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसमें से भी बहुत सारे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। देखो, उच्चारण स्थान के आधार पर ध्वनियों का वर्गीकरण। अब यहाँ इस जो ये चार्ट है ना, इसके माध्यम से आपको समझने में बहुत आसानी होगी। आप चाहो तो इसको अपनी कॉपी पे सेम बना सकते हो, ठीक है। उच्चारण स्थान, स्वर और व्यंजन। देखो, मैंने शुरू में जब मैंने आपको आ, स्वरों के बारे में बताया था तो मैंने आपको बताया था कि स्वरों का उच्चारण स्थान कौन सा स्वर किस स्थान से उच्चारित होता है। और एक चीज़ मैंने वहाँ पे आपको बताई थी कि बाद में जब हम व्यंजन स्वर दोनों चीज़ें पढ़ लेंगे तो हम फिर इनको मर्ज करके इनका जो उच्चारण स्थान है वो पढ़ेंगे, ठीक। तो वही चीज़ मैं आज आपको बता रही हूँ। देखो, आपसे एक चीज़ प्रश्न पूछा जाता है कि काकल्य ध्वनि कौन सी है, तो क ध्वनि को काकल्य कहते हैं, ठीक है। कंठ से इसका डायरेक्ट उच्चारण होता है, इसलिए इसको काकल्य ध्वनि के अंदर रखा जाता है, ठीक। स्वर इसमें कोई भी नहीं आता है, सिर्फ व्यंजन में आपको एक ही व्यंजन मिलेगा, क वर्ण, ठीक। फिर है कंठ से उच्चारित ध्वनियाँ। कंठ ध्वनियाँ कौन कौन सी हैं? इसमें हमारा स्वर अ, आ, विसर्ग, ठीक है, विसर्ग का ये चिन्ह होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये ध्वनियाँ, स्वर जो ध्वनियाँ हैं वो कंठ से उच्चारित होती हैं और व्यंजन में ये सारी ध्वनियाँ कंठ से उच्चारित होती हैं। क, ख, ग। अब देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा दो तरह के वर्ण आपको दिख रहे हैं, एक तो सिंपल क है, एक में नुक्ता लगा हुआ है नीचे से। तो कुछ चार पांच ध्वनियाँ हैं हमारी अरबी फारसी की जिनके नीचे नुक्ता लगा हुआ होता है, ठीक है। तो आपसे कभी-कभी डायरेक्ट प्रश्न भी पूछ लिया जाता है कि ये ध्वनियाँ कहाँ से ली गई हैं, ठीक है। और इसमें आती हैं पांच ध्वनियाँ, कौन-कौन सी हैं? क, ख, ग, ज और फ, ठीक है। एक तो होता है ज, जो हमारा हिंदी में होता है ज, सिंपल सा, और एक होता है ज, इसके नीचे नुक्ता। जैसे ग, ग हम जब कहते हैं तो वो सिंपल हमारी हिंदी का है, लेकिन जब हम ग कहते हैं तो वो जैसे गज़ल, तो ये फारसी का शब्द है, ठीक है, गज़ल, जिसके साथ थोड़ा गरज के साथ एक वर्ण ध्वनि निकलती है, ठीक है। एक होता है फ जो हिंदी का है और एक तो होता है फ, ठीक है। तो इस तरह की ये पांच ध्वनियाँ हैं। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, जो कि मध्यकाल के एक बहुत फेमस कवि थे, उनके द्वारा ये ध्वनियाँ हिंदी में शामिल की गई, तो इनको अरबी फारसी की ध्वनियों के अंदर रखा जाता है जो हिंदी में शामिल हैं, ठीक। तो ये चीज़ हो गई। तो यहाँ पर जो ये व्यंजन है ये आपके कंठ ध्वनियाँ हो जाएंगी, ठीक। तालु से उच्चारित ध्वनियाँ यानी कि तालव्य के अंदर ई, ई आता है हमारा, और च वर्ग का सारे वर्ण आते हैं, ठीक है। और इसमें एक य भी शामिल है। ओके, इसके बाद है मूर्धा से उच्चारित ध्वनियाँ यानी कि मूर्धन्य, इसमें री आता है, ट वर्ग आता है और ल और श आते हैं, ठीक है। र, ल, स, ये तीन इसमें शामिल हो जाएंगे, ठीक। इसके बाद दंत की बात करें तो दंत ध्वनियाँ कौन सी हैं? त, थ, द, ध, न, यानी कि त वर्ग का पूरा आ जाएगा और एक स इसके अंदर आ जाएगा, ठीक। ओष्ठ ध्वनियों की बात करें तो उ इसके अंदर आता है स्वरों में, प वर्ग इसका व्यंजनों में इसके अंदर शामिल है। इसके बाद हम बात करेंगे नासिका यानी कि नाक से उच्चारित ध्वनियाँ कौन सी हैं। एक तो हमारा आता है अनुस्वार। अनुस्वार कौन सा बताया था हमने? जो अंग है, ठीक है, ये अनुस्वार है। और पंचमाक्षर जो हमारे थे वो भी हमारे किस में आते हैं? अनुस्वार यानी कि अनुनासिक के अंदर आते हैं। इनके उच्चारण में मुंह और नाक दोनों का प्रयोग किया जाता है, अंग, य, ण, न, म, ठीक है, तो ये हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं कंठ और तालु। कंठ और तालु दोनों का जहाँ पे प्रयोग होता है तो ऐसे दो स्वर हैं हमारे ए आई, ठीक है। कभी-कभी आपको डायरेक्ट प्रश्न ये बनता है कि कंठ तालव्य ध्वनि कौन सी है, तो ए आई इसके अंदर आ जाएंगे। अब हम बात करते हैं कंठ और ओष्ठ, जिनके उच्चारण में कंठ और ओष्ठ दोनों का प्रयोग होता है, तो ऐसी हमारी तीन ध्वनियाँ हैं, ठीक। ओ और औ तो हमारे हिंदी के हो गए, और जो ये आपको दिख रहा है, आपको एक चीज़ और बता देती हूँ, ये जो आपको दिख रहा है ना, तो ये आगत ध्वनि है हमारे हिंदी में, ठीक है। आगत का मतलब है जो दूसरी भाषा से हमने ग्रहण किया है। हमारी हिंदी बहुत ही आ, कह सकते हैं ना कि बहुत ही उदार है, इसने अनेक विदेशी ध्वनियों को अपने में समाहित किया हुआ है, तो ये हमारी अंग्रेजी से लिया हुआ है, ठीक है। जैसे हम कॉलेज लिखते हैं ना इस तरह से, तो ये जो हमारा चंद्र बिंदु तो नहीं कहेंगे हम, चंद्र बिंदु तो ये होता है, लेकिन ये जो सिंबल दिख रहा है आपको, तो ये हमारी अंग्रेजी से लिया हुआ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा कंठोष्ठ ध्वनियों के अंदर ये आते हैं। फिर है दंतोष्ठ से उच्चारित होने वाली ध्वनियाँ, और इसमें सिर्फ एक ही ध्वनि आती है दंतोष्ठ में व, ठीक है। जहाँ पे दांतों और होंठों दोनों का प्रयोग होता है उसे दंतोष्ठ कहते हैं और इसमें व शामिल है। अब देखो दंत मूल से उच्चारित होने वाली ध्वनि जिसे वत्स के अंदर रखा जाता है, इसमें चार ध्वनियाँ आती हैं, न, स, र, ल, ठीक। तो इस तरह से आपके पास जहाँ से डायरेक्ट प्रश्न बनते हैं तो ये आपको ध्यान रखना है। हालांकि मूलतः ये अयोगवाह ध्वनियाँ हैं, किंतु सामान्यतः इन्हें स्वर में नहीं, स्वर में ही गिन लिया जाता है। अब ऐसा किसके बारे में कहा गया है? ये अंग और अह के बारे में कहा गया है। अनुस्वार ध्वनियाँ हमारे पास, ठीक है, अंग और अह है। और जो हमारा ये चंद्र बिंदु दिखता है ना हमें, ये वाला, तो ये भी अनुस्वार के अंदर आता है, ठीक है। ये हिंदी का है और केवल अगर हम बिंदी वाला देखें, ये वाला, तो ये ये भी, ये दोनों एक ही हैं, ये संस्कृत का है और ये हिंदी का है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो अनुस्वार हमारे पास जो है वो आते गिने तो स्वरों के साथ जाते हैं, लेकिन इन्हें अयोगवाह हमने क्यों कहा ये आपको मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था, ठीक। तो उम्मीद कर रही हूँ कि आपको यहाँ तक समझ में ज़रूर आया होगा। और आज हमारी वर्णमाला समाप्त होती है। कहाँ से कैसे प्रश्न बनते हैं ये मैं आपको बता चुकी हूँ। आप इस जो ये डायग्राम है ये आप नोट डाउन कीजिए, बार बार उन्हें देखिए। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको ये समझ में नहीं आएगा। वीडियो को बार बार देखिए और फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि वर्णमाला से हमेशा प्रश्न बनते हैं, हर एग्ज़ाम में प्रश्न बनते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर अच्छा लगा हो। यदि अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you, thank you for watching.